Hello everyone, welcome to learning book. Learning book पे आप सभी का स्वागत है। Learningbook के इस वीडियो में हम 26 अगस्त और 27 अगस्त 2020 से संबंधित करंट अफेयर के प्रश्नों का डिस्कशन करेंगे। अपने क्वेश्चन के डिस्कशन की शुरुआत की जाए उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि Learningbook चैनल को अपना सपोर्ट दें, चैनल के वीडियोस को अधिक से अधिक शेयर करें। साथ ही साथ जो नए व्यूअर्स चैनल से आज पहली बार जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें, जिससे जो भी नई वीडियो चैनल पे अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। आइए फिर शुरुआत करते हैं अपने आज के पहले प्रश्न के साथ। आज का पहला प्रश्न है, झारखंड सरकार ने हाल ही में एक नया राज्य प्रतीक पेश किया। झारखंड का राज्य पशु क्या है? झारखंड गवर्नमेंट ने अपना एम्बल को चेंज किया। एम्बल मीन्स होता है राजकीय चिन्ह, और ये राज्य प्रतीक हिंदी में बोल देंगे और एम्बल इंग्लिश में बोलते हैं। झारखंड गवर्नमेंट ने अपना एम्बल चेंज किया है। अभी मैं आपको एम्बल को दिखाता हूँ ये कैसा है जो नया झारखंड का एम्बल आया हुआ है। ये है झारखंड गवर्नमेंट का नया राजकीय चिन्ह, परिवर्तित करके नया राजकीय चिन्ह लॉन्च कर दिया गया है झारखंड सरकार के द्वारा। इसमें देखिए कौन-कौन से प्रश्न आ सकते हैं झारखंड PCS के लिए। एक तो आ सकता है देखिए, और अदर एग्जाम में क्या पूछा जा सकता है कि किस गवर्नमेंट ने हाल ही में अपना राजकीय चिन्ह परिवर्तित किया। इस तरीके से क्वेश्चन अदर स्टेट PCS में आ सकते हैं, लेकिन झारखंड में इससे संबंधित कई सारे प्रश्न आ सकते हैं। जैसे जो नया एम्बल है इसमें कुल कितने सर्किल हैं, तो इसमें टोटल सेवन सर्किल हैं। पहले जो बीचों बीच सर्किल है इसमें आपको अशोक स्तंभ दिखाई दे रहा है। फिर उसके बाद जो दूसरा सर्किल है उसमें छोटे-छोटे गोले दिखाई दे रहे हैं। तीसरे सर्कल में जो झारखंड के लोग हैं, झारखंड की जो जनजातियां हैं उन वो लोग उत्सव मनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। चौथे सर्कल में झारखंड का जो राजकीय पुष्प है पलास, वो दिखाई दे रहा है। फिर पांचवें सर्कल में झारखंड का जो राजकीय पशु है हाथी, वो दिखाई दे रहा है। छठवें में झारखंड सरकार लिखा हुआ है और जो सातवां और लास्ट सर्कल है वो पूरी तरीके से खाली है। ये झारखंड का नया एम्बल है, झारखंड का नया प्रतीक चिन्ह है। अब हम वापस क्वेश्चन पे आते हैं। तो मैंने जब राज्य प्रतीक दिखाया नया झारखंड का जो नया राज्य प्रतीक है, तो उसमें बता दिया कि वहाँ का राजकीय पुष्प पलाश है, साथ ही साथ राज, राज्य पशु हाथी है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग का अटल इनोवेशन मिशन ने किस संगठन के साथ मिलकर स्कूली छात्रों के लिए Atal tinkering lab artificial intelligence step up module launch किया है? इसे लॉन्च किया है नीति आयोग ने नैसकॉम के साथ मिलकर। नैसकॉम का फुल फॉर्म है national association of software and service companies. Option C correct हो जाएगा। नीति आयोग के इनोवेशन, अटल इनोवेशन मिशन के तहत अटल टिंकरिंग लैब को विकसित किया जा रहा है, जहां छात्र विज्ञान के साथ ही साथ अर्थव्यवस्था और उद्योग पर नवाचार विकसित करने के लिए अपने आप को उस हिसाब से ढालेंगे। अटल टिंकरिंग लैब में artificial intelligence step up module launch करने के लिए नीति आयोग ने नैसकॉम के साथ समझौता किया है। इससे स्कूल के अटल टिंकरिंग लैब में काम करने वाले छात्रों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ कार्य करने का मौका मिलेगा और युवा दिमाग एक अगले स्तर पर पहुंचेगा। जैसे बचपन से ही अगर क्लास ट्वेल्व तक टिंकरिंग लैब विकसित किए जा रहे हैं, देश भर में करीब पाँच हज़ार अटल टिंकरिंग लैबों को विकसित किया गया है जो क्लास ट्वेल्व तक के स्कूल हैं। तो जब क्लास ट्वेल्व तक के बच्चे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ कार्य करेंगे तो उनका जो दिमागी स्तर होगा वो अगले स्तर पर धीरे धीरे खुद ब खुद पहुंच जाएगा। इसी उद्देश्य के साथ अटल इनोवेशन मिशन कार्य भी कर रहा है। तो अभी नैसकॉम ने अटल टिंकरिंग लैब में artificial intelligence step up module को लॉन्च किया है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। कुल 5000 अटल टिंकरिंग लैब में आर्टिफिशियल किट को नैसकॉम की मदद से लॉन्च किया जा रहा है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विश्व समूह ने हाउसिंग कंस्ट्रक्शन सेक्टर में महिलाओं के कौशल को विकसित करने के लिए प्रोजेक्ट निर्माण श्री लॉन्च किया है? ओडिशा और महाराष्ट्र में परियोजना को लागू किया जाएगा। प्रोजेक्ट निर्माण श्री को लॉन्च किया जा रहा है यूरोपियन संघ की मदद से। यूरोपियन संघ, यूरोपियन यूनियन के साथ ही साथ जो इसमें यूरोपियन यूनियन की मदद कर रहा है ये है हैबिटेट फॉर ह्यूमैनिटी ह्यूमैनिटेरियन इंडिया। इसने भी इस परियोजना में यूरोपियन यूनियन के साथ हाथ मिलाया है। यूरोपियन यूनियन जो परियोजना की पूरी कॉस्ट है ये है नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड यूरो। इसका 90 परसेंट यूरोपियन यूनियन देगा और 10 percent Habitat for Humanity India द्वारा दिया जाएगा। हैबिटेट फॉर ह्यूमैनिटी इंडिया जो हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में है। राजन सैमुअल इसके चेयरपर्सन है। ये 10 परसेंट देगा टोटल जो कॉस्ट आ रही है निर्माण श्री प्रोजेक्ट पे, ये है नौ लाख पचास हज़ार यूरो। इसका 90 परसेंट यूरोपियन यूनियन देगा और 10 percent Habitat for Humanity India द्वारा प्रदान किया जाएगा। इसमें महिलाओं को आवास क्षेत्र में तकनीकी और उद्यमिता कौशल के लिए प्रशिक्षित किया जाएगा निर्माण श्री प्रोजेक्ट में। इसके अंतर्गत जो दीवालों की चुनाई होती है, जब मकान बनते हैं तो ज़्यादातर पुरुष काम करते हैं, हमने देखा है, तो महिलाओं को भी दीवार की चुनाई करना, दीवार का प्लास्टर करना, ये सब करना सिखाया जाएगा। साथ ही साथ वायरिंग, वायरिंग की फिटिंग, और प्लम्बरिंग का काम, इन सब कामों में महिलाओं को स्किलफुल बनाने के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी निर्माण श्री प्रोजेक्ट के जरिए। निर्माण श्री प्रोजेक्ट ये सबसे पहले ओडिशा और महाराष्ट्र में लागू किया जाएगा। यूरोपियन यूनियन इस प्रोजेक्ट में महिलाओं को कौशल विकसित करने के लिए यूरोपियन यूनियन मदद कर रहा है भारत सरकार की। और जो यूरोपियन यूनियन किसके साथ मिलकर काम कर रहा है, ये मिलकर काम कर रहा है हैबिटेट फॉर ह्यूमैनिटी इंडिया के साथ। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग ने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम के लिए आईटी इंफ्रा को आधुनिक बनाने में किस कंपनी से हाथ मिलाया है? एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम इसको लॉन्च किया था हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2018 में। इसमें कुल 117 आकांक्षी जिलों, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम में इसकी आकांक्षी जिले को, किन्हीं जिलों को चुनकर उनमें पाँच सेक्टर में बिल्कुल उन जिलों को जिलों को एकदम बेहतर पहुंचा देना। वो पांच पाँच सेक्टर कौन कौन से हैं जिनमें आकांक्षी जिलों के, आकांक्षी जिलों में पाँच सेक्टर में उस ज़िले को एकदम बेहतर कर देना पाँच सेक्टर में। ये पांचों सेक्टर हैं health and nutrition, education, agriculture and water resource, financial inclusion और IT infra. Aspirational district programme का यही उद्देश्य है कि जो भी ज़िले एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम के लिए चुने जाएं उनको इच, इन पांच सेक्टर में सबसे बेहतर बना देना। और कार्यक्रम का यही है कि इन पांचों सेक्टर में ये विश्व स्तरीय सुविधा वाले ज़िले बन जाएं। और इसके लिए आईटी इंफ्रा जो है पांचों सेक्टर में एक सेक्टर मैंने आपको बताया health, nutrition, education, agriculture, water resource, financial inclusion के साथ ही साथ आईटी इंफ्रा है। आईटी इंफ्रा में नीति आयोग ने ओरेकल के साथ समझौता किया है। ओरेकल एक American multinational computer technology company है। अब ओरेकल नीति आयोग का एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम के लिए जो आईटी इंफ्रा सेक्टर है उसमें मदद करेगा इन एस्पिरेशनल यानी आकांक्षी जिलों को। आकांक्षी जिलों की अभी डेल्टा रैंकिंग जारी की गई कुछ दिनों पहले नीति आयोग द्वारा, जिसमें छत्तीसगढ़ का बीजापुर पूरे प्रदेश में पहले स्थान पर रहा है। यानी कि छत्तीसगढ़ के बीजापुर ने सर्वाधिक सबसे अधिक बेहतर काम किया है इन पांच सेक्टरों में, health, nutrition, education, agriculture and water resources, financial inclusion और आईटी इंफ्रा। आईटी इंफ्रा को विकसित करने के लिए नीति आयोग ने ओरेकल के साथ समझौता किया है, हाथ मिलाया है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। साथ ही साथ गूगल ने समझौता किया है नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के साथ। लोगों को स्किल डेवलप करने के लिए, लोगों के अंदर स्किल डेवलप करने के लिए Google mobile skill development programme को चला रहा है।
इंटरनेशनल बिजनेस मशीन आईबीएम ने नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के साथ फ्री ऑनलाइन कोर्स लॉन्च किया है युवाओं को स्किलफुल बनाने के लिए। तो आईबीएम और गूगल दोनों ने नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के साथ समझौता किया है स्किलफुल बनाने के लिए, जिसमें mobile skillful development programme Google का है और फ्री ऑनलाइन कोर्स चला रहा है आईबीएम। यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा ने हाल ही में किस भाषा के लिए शुरुआती स्तर का पाठ्यक्रम शुरू किया है? लोकसभा ने फ्रेंच भाषा के लिए शुरुआती स्तर का पाठ्यक्रम शुरू किया है। लोकसभा के सचिवालय स्तर के अधिकारी और कर्मचारियों के लिए फ्रेंच भाषा सीखने के लिए एकदम बिल्कुल बिगनिंग कोर्स का पाठ्यक्रम शुरू किया गया है। इसमें लगभग 57% लोकसभा सचिवालय के अधिकारियों ने अपना पंजीकरण कराया है। अभी क्या है कि जैसे कोई हमारा इंडिया किसी दूसरे देश के साथ कोई व्यापार समझौता कर रहा है या फिर किसी अन्य तरीके का कोई भी समझौता कर रहा है, तो उसमें अगर हमें हमारे इंडिया के किसी जो सचिव स्तर के अधिकारी होते हैं या उच्च लेवल के स्तर अधिकारी होते हैं, अगर उनके पास उस देश की भाषा का लैंग्वेज है तो थोड़ी आसानी हो जाती है बातों का आदान प्रदान करने में। इसी वजह से समय समय पे गवर्नमेंट विदेशी भाषाओं के कोर्स को अपने देश में चलाती रहती हैं। तो उसी के तहत फ्रेंच भाषा भी हमने राफेल लड़ाकू विमान खरीदा फ्रांस के डेसॉल्ट कंपनी से, तो उस दौरान अगर कोई फ्रेंच भाषा का जानकार, जैसे जानकार तो होंगे लेकिन वो अधिकारी लेवल के हों जिन पे गवर्नमेंट को पूरा पूरा भरोसा हो, तो फिर वो डायरेक्ट अपना डीलिंग कर सकते हैं सामने वाले से। इसी के तहत अभी फ्रेंच भाषा के लिए एक एकदम निम्न स्तर शुरुआती बिगनर के लिए पाठ्यक्रम शुरू किया गया है लोकसभा सचिवालय के अधिकारियों के लिए। राज्यसभा सचिवालय के सी ग्रेड के कर्मचारियों के बच्चों को अरुण जेटली स्कॉलरशिप प्रोवाइड कराई जाएगी हायर एजुकेशन के लिए। अरुण जेटली स्कॉलरशिप ये किसके लिए है? राज्यसभा सचिवालय के सी ग्रेड के जो कर्मचारी हैं उनके बच्चों के हायर एजुकेशन के लिए। यहाँ पे फ्रेंच भाषा की जो बात हो रही है ये शुरू किया गया है लोकसभा में एकदम शुरुआती स्तर का। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुक्ति कारवां किस संगठन का अभियान है? मुक्ति कारवां ये है कैलाश सत्यार्थी चिल्ड्रंस फाउंडेशन का अभियान। इसके अंतर्गत बच्चों के अधिकारों के लिए, बच्चों को चाइल्ड लेबर से मुक्ति के लिए ये सारे काम करे जाएंगे। कैलाश सत्यार्थी चिल्ड्रंस फाउंडेशन विशेषकर ये बच्चों को, बच्चों के लिए ही कार्य करता है, उनके अधिकारों के लिए लड़ता है पूरे विश्व में। कैलाश सत्यार्थी और मलाला यूसुफजई दोनों को एक साथ नोबेल प्राइज़ साझा की, दोनों ने एक साथ नोबेल प्राइज़ को साझा किया था 2014 में।
और कैलाश सत्यार्थी ने बचपन बचाओ आंदोलन चलाया था, ग्लोबल कैंपेन फॉर एजुकेशन चलाया था, बाल अधिकारों के बारे में जन चेतना जागृत करने के उद्देश्य से अब मुक्ति कारवां अभियान को चलाया जा रहा है कैलाश सत्यार्थी फाउंडेशन के द्वारा। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। और ये वही कैलाश सत्यार्थी हैं जिनको नोबेल प्राइज़ मिला था 2014 में मलाला यूसुफजई के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा केंद्र सरकारों को लाभांश के रूप में कितनी रा-, राशि स्वीकार करी है? भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा केंद्र सरकार को लाभांश के रूप में 57,128 करोड़ रुपए राशि स्वीकार करी है। ये लाभांश जो है ये केंद्र सरकार का है 1 अप्रैल 2019 से लेके 31 मार्च 2020 तक का। लाभांश पूरा जो सेंट्रल गवर्नमेंट होता है या फिर राज्य सरकारें होती हैं, उनके खाते कहाँ पे होते हैं? उनके खाते रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में होते हैं। अब रिजर्व बैंक ऑफ जितने भी परियोजनाएं चलती हैं, जितनी योजनाएं हैं, सारे पैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास होते हैं। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया उस पैसे के बदले में गवर्नमेंट को कुछ इंटरेस्ट भी देती है। तो उन्हीं इंटरेस्ट से गवर्नमेंट का लाभ हुआ इस वर्ष सत्तावन हज़ार एक सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए का। हालांकि लाभ इससे ज़्यादा हुआ है, लेकिन इतने पैसे स्वीकृत किए गए रिजर्व बैंक के द्वारा कि इनको, इसको गवर्नमेंट को ट्रा-, ट्रांसफ़र कर दिया जाए। गवर्नमेंट इन पैसों को रिजर्व बैंक से अब निकाल सकती है। और जितना लाभ हुआ है उसमें से 5.5% पर आकस्मिक, आकस्मिक जोखिम बफर को बनाए रखा जाएगा, यानी 5.5% पैसे को, लाभ का 5.5% पैसा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा रख लिया गया है आकस्मिक जोखिम बफर के रूप में, और सत्तावन हज़ार एक सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए को स्वीकृत कर दिया गया है केंद्र सरकार के लाभांश के रूप में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलीगढ़ नगर निगम के पहले राष्ट्रीय ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? अलीगढ़ नगर निगम के पहले राष्ट्रीय ब्रांड एम्बेसडर बने हैं शाहजान मुजीब। शाहजान मुजीब ये इंडियन आइडल सीजन 11 के फाइनलिस्ट हैं। साथ ही साथ इन्हें ऑस्कर नॉमिनेटेड भी किया गया था प्लेबैक सिंगर के रूप में। और अब ये अलीगढ़ के नगर निगम के पहले राष्ट्रीय ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। अलीगढ़ उत्तर प्रदेश का एक ज़िला है और उत्तर प्रदेश में अगर हम नगर निगम की बात करें तो टोटल 17 नगर निगम हैं, टोटल 75 ज़िले हैं उत्तर प्रदेश में और इसमें से 17 नगर निगम हैं। और जो सबसे लास्ट 17वां नगर निगम बना था वो है शाहजहांपुर जिला। यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो के साथ किस संगठन ने चंद्रमा की सतह पर स्पेस ब्रिक्स नाम की ईंट जैसी संरचना बनाने के लिए एक अस्थायी प्रक्रिया विकसित की है? स्पेस ब्रिक्स बनाने के लिए अस्थायी प्रक्रिया को विकसित किया है Indian Institute of Science Bengaluru और ISRO Indian Space Research Organisation ने। इसमें जो ये स्पेस ब्रिक्स बनाया जा रहा है, ये चंद्र मिट्टी, वहाँ पे पाए जाने वाली बैक्टीरिया और ग्वार बीन्स का उपयोग करके जो ईंट है वो बनाई जा रही है। इस ईंट का उपयोग आगे चल के अंतरिक्ष पे, जैसे क्या है कि अंतरिक्ष पे सारी ईंटें काम उतने उस ढंग से नहीं करती हैं जिस ढंग से करना चाहिए, तो वहाँ की मिट्टी से ही ईंट बना के वहाँ पे हमें आगे चल के अंतरिक्ष स्टेशन बनाने हैं। अंतरिक्ष कई सारे स्टेशन बने हैं और स्टेशन बनाने हैं तो उनमें इन ब्रिक्स का इस्तेमाल किया जा सके। इसीलिए कई सारी जो एजेंसियां हैं, स्पेस एजेंसियां हैं, वो इस पे लगातार रिसर्च कर रही हैं। अभी इसरो और भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु दोनों को स्पेस ब्रिक्स जैसी संरचना बनाने में एक कामयाबी मिली है। और इस काम, ये स्पेस ब्रिक्स को बनाया इन्होंने कैसे, जो चंद्रमा की मिट्टी है उसको लिया, साथ ही साथ कुछ बैक्टीरिया का इस्तेमाल किया और ग्वार बीन्स का भी इस्तेमाल किया। ग्वार बीन्स इन सारे चीज़ों को मतलब कि लुब्रिकेंट का काम करता है, चिपकाने का काम करता है। ग्वार बीन्स मिट्टी और बैक्टीरिया को चिपका के जो स्पेस ब्रिक्स है उसको बनाने में चिपकाने का काम कौन सा करता है, ग्वार बीन्स करता है। IISc Indian Institute of Science के डायरेक्टर गोविंदन रंगराजन हैं, बेंगलुरु कर्नाटका में स्थित है Indian Institute of Science. ISRO भी बेंगलुरु कर्नाटका में स्थित है और इसके चेयरमैन है के सिवन। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज और किस संस्थान ने संयुक्त रूप से इन्वेस्टर एजुकेशन के लिए प्लेटफॉर्म विकसित और लॉन्च किया है? Platform for investor education PIE को विकसित किया है आईआईएम बेंगलोर ने भारत के राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज के साथ, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के साथ मिलकर। इन्वेस्टर जो देखो स्टॉक एक्सचेंज में क्या है, शेयर मार्केट है ये, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज दो बड़े स्टॉक एक्सचेंज हैं हमारे भारत के, और इनमें शेयर खरीदा जाता है, शेयर की खरीद फरोख्त होती है। तो काफ़ी सारे लोग अवेयर नहीं होते हैं शेयर की खरीद फरोख्त के लिए, इसीलिए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने Indian Institute of Management Bengaluru के साथ मिलकर एक PIE platform for investor education को डेवलप किया है, जिससे लोग अवेयर हो सकें और शेयर मार्केट के प्रति उनकी जागरूकता बढ़े और वो शेयर मार्केट से शेयर खरीदें। और इससे क्या होगा कि लोगों की जागरूकता बढ़ेगी तो वो जब शेयर मार्केट में पैसा लगाएंगे तो उसी तरीके से सारे के सारे बिजनेस भी डेवलप होंगे। और भारत में बीएसई और एनएसई दोनों ने ही स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस के लिए जो वार्षिक सूची होती है उसमें 25% की कमी की है। जो भी कंपनियां नेशनल स्टॉक एक्सचेंज या फिर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में अपना शेयर के लिए अपील करती हैं कि हम भी अपना शेयर बेचना चाहते हैं पब्लिक को, उनको कुछ पैसे देने पड़ते हैं शेयर मार्केट को, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज या फिर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को। तो जो राशि, जो फीस के रूप में राशि इन स्टॉक एक्सचेंज द्वारा कंपनियों से ली जाती है, उसमें इन्होंने 25% की कमी की है इस स्मॉल माइक्रो इंटरप्राइजेस के लिए, एमएसएमई के लिए इन्होंने 25% की कमी की है अपने फीस में। अब ये एमएसएमई की जो कंपनियां हैं ये रजिस्ट्रेशन करा सकती हैं 25% कम फीस दे के बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में। स्टॉक एक्सचेंज जैसे रिजर्व बैंक गवर्न करता है सारे बैंकों को, ठीक उसी तरीके से स्टॉक एक्सचेंज गवर्न कर स्टॉक एक्सचेंज को गवर्न करता है SEBI, security and exchange board of India. SEBI का हेडक्वार्टर मुंबई में है और अजय त्यागी इसके चेयरमैन हैं। तो अभी इन्वेस्टर को एजुकेट करने के लिए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और भारतीय प्रबंधन संस्थान बेंगलुरु ने एक प्लेटफॉर्म विकसित और लॉन्च किया है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a bend in time writing on children's the COVID nineteen pandemic नामक पुस्तक किसने लिखा है? इस पुस्तक को लिखा है विजल वाचराजनी ने। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इस पुस्तक में कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक सिचुएशन के दौरान बच्चों, युवा और वयस्कों की भावनाओं और विचारों को दर्शाया गया है। और बिजल को चिल्ड्रंस बुक अवार्ड 2020 से भी नवाजा जा चुका है। साथ ही साथ इनको टाटा समूह की पराग सम्मान सूची 2020 में भी इनका नाम रखा गया है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। विजल वाचराजनी जो है a bend in time writing on children the COVID nineteen pandemic नामक पुस्तक लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्षा उत्पाद विभाग ने स्वदेशीकरण पोर्टल का क्या, रक्षा उत्पाद विभाग के स्वदेशीकरण पोर्टल का नाम बताएं जिसे हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा लॉन्च किया गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा लॉन्च किया गया है सृजन नामक पोर्टल। ये स्वदेशीकरण पोर्टल है। इस पोर्टल के जरिए निजी क्षेत्रों की रक्षा कंपनियों को उन रक्षा उपकरणों और उन उत्पादों के बारे में सरकार द्वारा जानकारी उपलब्ध कराई जाएगी जिन्हें देश में बनाया जा सकता है। यही सृजन के जरिए जो रक्षा उत्पाद की कंपनियां हैं उनको उन सारे उपकरण, रक्षा उपकरण और उत्पाद के बारे में जानकारी उपलब्ध कराएगी सरकार जिन्हें देश में बनाया जा सकता है। सरकार की मंशा है कि हम डिफेंस सेक्टर में भी आत्मनिर्भर बने।
उसी के तहत पूरा एक सप्ताह का आत्मनिर्भर सप्ताह मनाया गया 7 अगस्त से लेकर 14 अगस्त तक, और उसी लास्ट दिन ये सृजन को लॉन्च किया हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने, और 15 रक्षा उपकरण को भी लॉन्च किया था हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने। ये बनाया गया था ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, जो विभिन्न ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियां हैं देश में, उनके द्वारा 15 रक्षा उपकरण को बनाया गया और इसे भी इसी रक्षा सप्ताह जो डिफेंस मिनिस्ट्री द्वारा आयोजित किया गया था उसमें लॉन्च किया गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। सृजन स्वदेशी पोर्टल है जिसे लॉन्च किया गया राजनाथ सिंह द्वारा, और राजनाथ सिंह हमारे रक्षा मंत्री हैं। और इस पोर्टल पे निजी क्षेत्र की रक्षा कंपनियों को उन सारे रक्षा उपकरणों और उत्पादों के बारे में जानकारी उपलब्ध कराई जाएगी जिन्हें देश में बनाया जा सकता है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति ने संविधान के किस अनुच्छेद के तहत मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय करने की अनुमति दी थी? अभी जुलाई महीने की 29 तारीख को 34 साल पुराने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को बदल दिया गया और अब नई न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 लागू करने की पूरी तरीके से काम शुरू हो चुका है और कई राज्य इस पे आगे इसी सेशन से ही इसको लागू करने पे भी राजी हो चुके हैं। नई एजुकेशन पॉलिसी में मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। शिक्षा हमारा जो हमारा शिक्षा विभाग है ये केंद्र सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय में आता था। अब लेकिन लोग, बहुत सारे लोग इसको समझ नहीं सक रहे थे कि मानव संसाधन विकास में जो जनरल आदमी है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय कौन सा काम करता है, तो इसी वजह से अब उसका नाम बदल के सीधे सीधे शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। हमारे शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक हैं और इसी न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ही जो दो अभी लॉन्च की गई 29 जुलाई 2020 को, उसमें शिक्षा के बजट को जीडीपी का 6% करने पे भी रजामंदी करी गई। हालांकि जो इस पे मैं जब क्वेश्चन कराया है मैंने तो काफ़ी सारे क्वेश्चन आपको बताए हैं, बस यहाँ पे ये सारी चीज़ें रिपीट कर रही हैं। जो नया क्वेश्चन यहाँ पे था सिर्फ ये था कि अनुच्छेद 77 के तहत मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय करने की अनुमति प्रदान की गई थी राष्ट्रपति महोदय द्वारा। और ये सारे क्वेश्चन जो मैं कर रहा हूँ ये सारे रिपीटेड हैं। जब शिक्षा पे मैंने जो क्वेश्चन कराए थे तो वहाँ सारे क्वेश्चन भी कराए गए थे, अलग-अलग तरीके से कराया गया था, आप पीछे वीडियो में जाके उसको देख सकते हो। और साथ ही साथ टेन प्लस टू सिस्टम को ख़त्म करके नया system five plus three plus three plus four को लॉन्च कर दिया गया और एम फिल कोर्स को भी ख़त्म कर दिया गया है न्यू एजुकेशन पॉलिसी में। Five plus three plus three plus four system जो है इसे आप वीडियो जाओ देखो पीछे जहाँ पे कराया गया है, जो है आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी, वहाँ पे जाके जब आप इसे देखोगे तो आपको ये सारे क्वेश्चन वहाँ पे और विस्तृत तरीके से समझाए हुए मिल जाएंगे। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो गया। मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय करने की अनुमति राष्ट्रपति महोदय द्वारा संविधान के अनुच्छेद 77 के तहत प्रदान की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य और पोषण पर ई न्यूज़ लेटर का क्या नाम है जिसे आदिवासी मामलों के मंत्रालय द्वारा जारी किया गया? केंद्रीय जनजातीय मंत्री अर्जुन मुंडा जी हैं और इन्होंने अभी हाल ही में एक ई पोर्टल स्वास्थ्य का उद्घाटन किया। ई पोर्टल जिसका नाम स्वास्थ्य है, उसका उद्घाटन किया गया मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल के मंत्री अर्जुन मुंडा जी द्वारा। स्वास्थ्य एक जनजातीय स्वास्थ्य और पोषण पोर्टल है। इसी पोर्टल पर एक त्रैमासिकी मतलब तीन महीने में एक बार ई न्यूज़ लेटर आलेख भी लॉन्च किया गया है। इस ई न्यूज़ लेटर का नाम है आलेख। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। इस पोर्टल के जरिए जो स्वास्थ्य पोर्टल है जिस पे त्रैमासिकीय न्यूज़ लेटर आलेख को लॉन्च किया गया है, इसी स्वास्थ्य पोर्टल के जरिए जनजातीय युवा स्वास्थ्य और पोषण पर फेलोशिप भी कर सकते हैं। तो स्वास्थ्य पोर्टल लॉन्च किया गया। स्वास्थ्य पोर्टल के जरिए जो जनजातीय युवा हैं वो पोषण और स्वास्थ्य और पोषण पर फेलोशिप कर सकते हैं। और इसी पे एक तीन महीने में एक बार एक ई न्यूज़ लेटर आएगा। ये ई न्यूज़ लेटर जो आएगा ये भी स्वास्थ्य और पोषण पर ही निर्भर होगा। और इसका क्या नाम होगा त्रैमासिकी ई न्यूज़ लेटर का? आलेख। यही क्वेश्चन में पूछा गया कि पूछा गया है ई न्यूज़ लेटर का क्या नाम है, तो आलेख नाम है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, जबकि स्वास्थ्य पोर्टल पर लॉन्च किया गया है आलेख को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात के किस शहर के दो फ्लाईओवर का नाम अरुण जेटली और सुषमा स्वराज के नाम पर रखा जाएगा? गुजरात के अहमदाबाद के दो फ्लाईओवर का नाम अरुण जेटली और सुषमा स्वराज जी के नाम पर रखा जाएगा। अरुण जेटली और सुषमा स्वराज दोनों ही केंद्रीय मंत्री रहे हैं नरेंद्र मोदी सरकार में, और उसके पहले जब भाजपा की गवर्नमेंट बनी थी अटल बिहारी सरकार में, और ये दोनों भाजपा के दिग्गज नेताओं में से हैं और इन दोनों की इन दोनों का निधन हो चुका है। और अब इनके नाम पे अहमदाबाद, गुजरात का जो अहमदाबाद शहर है वहाँ पे दो फ्लाईओवर का नाम रखा जाएगा। एक का नाम अरुण जेटली जी के नाम पे रखा जाएगा और दूसरे का नाम सुषमा स्वराज जी के नाम पे रखा जाएगा। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फिरोज शाह कोटला स्टेडियम ये कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। इसका नाम भी परिवर्तित करके अरुण जेटली क्रिकेट स्टेडियम रखा जाएगा।
इकाना क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पे है? ये लखनऊ में है। इसका नाम परिवर्तित करके अटल बिहारी वाजपेयी क्रिकेट स्टेडियम रखा जाएगा, रख दिया गया है। हजरतगंज चौराहे का नाम परिवर्तित करके अटल चौक कर दिया गया है। केजीएमसी के पास एक चौराहा है जिसका नाम है चौक चौराहा। चौक चौराहे का नाम परिवर्तित करके लालजी टंडन चौराहा कर दिया गया है। लालजी टंडन अभी उनका हाल ही में निधन हुआ। ये मध्य प्रदेश के गवर्नर थे और उससे पहले ये भारतीय जनता पार्टी में एक लीडर थे। इन्होंने लखनऊ से कई बार भारतीय जनता पार्टी के लिए इलेक्शन को जीता है। Lalji Tandon KGMC KGMU King George Medical University के पास जो चौक चौराहा है उसका नाम लालजी टंडन चौराहा कर दिया जाएगा और हजरतगंज चौराहे का नाम अटल चौराहा कर दिया जाएगा। इकाना क्रिकेट स्टेडियम का नाम अटल बिहारी वाजपेयी क्रिकेट स्टेडियम कर दिया जाएगा। फिरोज शाह कोटला स्टेडियम जो नई दिल्ली में है उसका नाम अरुण जेटली क्रिकेट स्टेडियम कर दिया गया है। और इस क्वेश्चन का नाम, इस क्वेश्चन का आंसर बी करेक्ट हो जाएगा। दो फ्लाईओवर अरुण जेटली, एक का नाम अरुण जेटली फ्लाईओवर होगा और दूसरे का नाम सुषमा स्वराज फ्लाईओवर होगा जो कि अहमदाबाद में स्थित है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना के किस विमान ने हाल ही में अट्ठावन मैट्रिक टन आपातकालीन मानवीय सहायता के साथ लेबनान के लिए उड़ान भरी? लेबनान के लिए उड़ान भरी है हमारी जो इंडियन इंडियन एयरफोर्स की विमान है जिसका नाम है Indian air force C seventeen. Option B correct हो जाएगा। इसमें आपातकालीन सहायता के रूप में wheat flour, pulses, sugar, medical supply, blanket और स्लीपिंग किट और जो भी मानवीय सहायता भारत सरकार द्वारा हो सकती थी वो सारी प्रदान की गई है लेबनान को। हुआ क्या, लेबनान की राजधानी बेरूत में एक भीषण ब्लास्ट हुआ और ये ब्लास्ट इतना भीषण था कि लगभग 10 किलोमीटर दूर तक की जो मकान थे, जो बिल्डिंग्स थी, उनकी विंडोज़ के जो ग्लास थे वो टूट गए। इसमें लगभग 4000 से ज़्यादा लोग घायल हुए और कुछ सौ लोगों के आसपास लोगों की मृत्यु हो गई। ये धमाका बताया जा रहा है कि बेरूत में एक बेयर हाउस है जहाँ पे एक्सप्लोजिव सामान को रखा गया था और उसमें अमोनियम नाइट्रेट का भी भंडार था। ये अमोनियम नाइट्रेट की वजह से ही ये ब्लास्ट हुआ। अमोनियम नाइट्रेट क्या होता है? देखो, अमोनियम नाइट्रेट का एक कॉन्स्ट्रक्टिव मतलब अमोनियम नाइट्रेट के दो ज़्यादा यूज किए जाते हैं। एक तो हम फर्टिलाइज़र की तरह इसका यूज करते हैं यूरिया बनाने में, और दूसरा इस्तेमाल इसका किया जाता है, आपने देखा होगा कि जब माउंटेन्स को तोड़ के वहाँ पे रोड बनाने का काम होता है तो माउंटेन्स में ब्लास्ट कराया जाता है कि माउंटेन जल्दी टूट जाए, और तो उसमें भी अमोनियम नाइट्रेट का इस्तेमाल करते हैं। अमोनियम नाइट्रेट एक बहुत ही भयंकर एक्सप्लोजिव होता है और ये अमोनियम नाइट्रेट उसी वेयर हाउस में रखा गया था और काफ़ी बड़ा भंडार था अमोनियम नाइट्रेट का।
लेबनान जो है ये वेस्ट एशिया कंट्री है, पश्चिमी एशिया का देश है। और लेबनान में इस विस्फोट के बाद जो लेबनान की पब्लिक है वो गवर्नमेंट को ही इसका दोषी मान रही है, क्योंकि गवर्नमेंट लगातार 2014 से ही इस वेयर हाउस को अल्टीमेटम दे रहा था कि आप देखो, अमोनियम नाइट्रेट बहुत ही भयंकर एक्सप्लोजिव प्रोडक्ट होता है, तो इसके रख रखाव के लिए एक गाइडलाइन जारी की जाती है गवर्नमेंट के द्वारा, और गाइडलाइन ना फॉलो होने पे सरकार की जिम्मेदारी है कि उस वेयर हाउस को बंद कराया जाए। लेकिन गवर्नमेंट लगातार 2014 से सिर्फ और सिर्फ अल्टीमेटम दे रही थी वेयर हाउस को और बंद कराने का कोई भी कार्य नहीं किया। इसीलिए लेबनान के लोगों ने सरकार के विरुद्ध प्रोटेस्ट किया और ये प्रोटेस्ट बढ़ता चला गया। और इस प्रोटेस्ट के दबाव में जो लेबनान के प्रधानमंत्री थे हसन दीबा और उनकी कैबिनेट को अपने पदों से इस्तीफा देना पड़ा। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इंडियन एयरफोर्स की जो वायुसेना की विमान है, विमान संख्या सी सत्रह ने अट्ठावन मिलियन मैट्रिक टन आपातकालीन मानवीय सहायता प्रदान की लेबनान को। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किस वर्ष तक पेट्रोल के 10 परसेंट बायो एथेनॉल सम्मिश्रण को प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया है? देखो, पेट्रोल में एथेनॉल क्यों मिलाते हैं, पहले ये जानते हैं ये एथेनॉल है क्या। एथेनॉल ये फ्यूल है, ये रिन्यूएबल फ्यूल है, इसको हम प्लांट मटेरियल से ऑब्टेन करते हैं, प्लांट मटेरियल से प्राप्त करते हैं और ज़्यादातर हम इसको ऑब्टेन करते हैं जो गन्ना होता है, गन्ने के मॉलिसेस से एथेनॉल को बनाया जाता है। तो एथेनॉल काफ़ी सस्ता होता है और अगर हम पेट्रोल में एथेनॉल को मिक्स करते हैं तो जो पेट्रोल से जब पेट्रोल जलता है तो गाड़ियाँ चलती हैं तो पेट्रोल से कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है, जो कि एक पॉल्यूटेंट है और प्रदूषण करता है ये एनवायरनमेंट में। एथेनॉल मिक्स पेट्रोल में ये कार्बन मोनोऑक्साइड कम हो जाता है और कम मात्रा में पेट्रोल पोल्यूशन कर पाता है। साथ ही साथ एथेनॉल सस्ता भी है, तो इस वजह से एथेनॉल को जब हम इस्तेमाल करेंगे तो जो एक तो पेट्रोल की मात्रा बढ़ जाएगी। हम पेट्रोल में ब्लेंड किए, मिक्स किए एथेनॉल को, इससे पेट्रोल ज़्यादा हो गया और फिर दूसरा पोल्यूशन भी कम हुआ। तो इससे दो फ़ायदे हुए, हम कम पेट्रोल बाहर से अपने वहाँ पे ख़रीदे और उसमें हमने एथेनॉल को मिक्स किया तो पेट्रोल की मात्रा बढ़ी, साथ ही साथ ये पॉल्यूटेंट जो कार्बन मोनोऑक्साइड है उसका भी उत्पादन कम हुआ, तो इन्वायरमेंट भी अच्छा हुआ और पेट्रोल की मात्रा भी बढ़ी। और क्या-क्या फ़ायदे हैं एथेनॉल मिक्स करने के? जब हम एथेनॉल मिक्स करेंगे तो हमको ऑयल का इंपोर्ट कम करना पड़ेगा, साथ ही साथ फार्मर ग्रोथ होगी, क्योंकि इसको हम प्लांट मटेरियल ज़्यादातर शुगर केन के मॉलिसेस से बनाते हैं, तो हम सरकार उस मॉलिसेस को ख़रीदने के लिए गन्ना किसानों से संपर्क करेगी और गन्ना किसानों की आमदनी बढ़ेगी। इन्हीं सब कारणों को देखते हुए सरकार ने एक लक्ष्य निर्धारित किया है कि अब 2022 तक 10 परसेंट एथेनॉल को मिक्स कर दिया जाएगा पेट्रोल के साथ, और इसी के तहत 2030 तक 20 परसेंट एथेनॉल को मिक्स करने का लक्ष्य भी रखा गया है। 2030 तक एथेनॉल 20 परसेंट कर दिया जाएगा बढ़ा के पेट्रोल में। 2022 तक 10 परसेंट और 2020 तक, सॉरी 2030 तक 20 परसेंट एथेनॉल को मिक्स किया जाएगा पेट्रोल में। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और अगर ये होता कि 20 परसेंट बायोएथेनॉल सम्मिश्रण प्राप्त करने का लक्ष्य कब तक निर्धारित किया गया है तो आंसर 2030 होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन देशों का नाम बताइए जो ऐतिहासिक शांति समझौते के लिए सहमत हुए हैं, जिसका नाम अब्राहम एकॉर्ड है। देखो एक ये इसको समझते हैं पहले। इजराइल एक देश है और इजराइल ऐसा देश है, जब इजराइल इस्टेब्लिश हुआ, यहाँ से शुरू करते हैं, इजराइल इस्टेब्लिश हुआ 1948 में। जब से इजराइल इस्टेब्लिश हुआ है तब से जो मुस्लिम कंट्रियां हैं वो इजराइल का लगातार विरोध करती आई हैं और वो इजराइल को एक कंट्री के रूप में रिकॉग्नाइज़ करने से मना करती हैं। उनका मानना है कि इजराइल ने पैलेस्टीन लैंड पर कब फोर्सफुली कब्जा करके अपना देश बनाया है, इसीलिए जो है मुस्लिम कंट्रियां इजराइल को अपना रिकॉग्नाइज़ करने से, एज ए कंट्री रिकॉग्नाइज़ करने से मना करती हैं। लेकिन अभी इजराइल को तीन देश, तीन मुस्लिम देशों ने इजिप्ट, जॉर्डन और यूएई का समर्थन मिला, डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप डेवलप हुई। अब्राहम एकॉर्ड जो है इस ये शांति समझौते का नाम है। तो अब्राहम एकॉर्ड के मुताबिक यूएई और इजराइल ये दोनों शांति समझौते के लिए सहमत हुए हैं। यानी अब जो अरब देश हैं, अरब देश है यूएई, ये भी इजराइल को एज ए कंट्री रिकॉग्नाइज करना शुरू कर देगा अब्राहम एकॉर्ड समझौते के बाद से। क्यों नाम रखा गया? अच्छा, कोई कंट्री अगर किसी कंट्री को एज ए कंट्री रिकॉग्नाइज नहीं करती है तो क्या प्रॉब्लम होती है? एक तो पहले तो आप उस कंट्री के साथ ट्रेड व्यापार नहीं कर सकते, दूसरा हमारा नागरिक उस देश में नहीं आ जा सकता, तीसरा फॉरेन पॉलिसी उस कंट्री के साथ जीरो हो जाती है। तो कई सारे नुकसान होते हैं। इजराइल अपना बॉर्डर शेयर करती है सीरिया और लेबनान के साथ। आप सोचो सीरिया और लेबनान भी इजराइल को एज ए कंट्री रिकॉग्नाइज नहीं करते, तो अब आप अपने पड़ोसी देश के साथ ही कोई सम, कोई व्यापार नहीं कर रहे हो, कोई पड़ोसी देश में आपका आदमी आ जा नहीं सकता या पड़ोसी देश का आदमी आपके देश आ नहीं जा सकता, तो एक बहुत सारा प्रेशर हो जाता है कंट्री पे। और अब ये तीसरा देश होगा अरब सा अरब खाड़ी का यूएई, जो कि इजराइल को रिकॉग्नाइज करेगा एज ए कंट्री, और इस समझौते का नाम है अब्राहम एकॉर्ड समझौता। अब्राहम एकॉर्ड समझौता ही इसका नाम क्यों रखा गया? देखो, जो तीन रिलीजन हैं, इस्लाम, क्रिश्चियन और ज्यूइश, ये तीनों मानते हैं और ये तीनों बोलते हैं कि we are the son of Abraham, Islam, Christian और ज्यूइश। तो इसीलिए इस समझौते का नाम रखा गया क्या? Abraham accord. Option C correct हो जाएगा। और इस समझौते को कराने में डोनाल्ड ट्रंप का एक बहुत ही बड़ा रोल माना जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने गांवों और ग्राम पंचायतों में यूपीआई यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के माध्यम से डिजिटल भुगतान सेवाओं को शुरू करने के लिए NPCI national payment corporation of India और केनरा बैंक के साथ समझौता किया है? यूपीआई को शुरू करने के लिए national payment corporation of India और केनरा बैंक के साथ समझौता किया है आंध्र प्रदेश की सरकार ने। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम जगन मोहन रेड्डी है और आंध्र प्रदेश ने एक बिल पास किया है जिसके अनुसार आंध्र प्रदेश तीन कैपिटल वाला भारत का पहला राज्य होगा, तीन राजधानियों वाला पहला राज्य। एग्जीक्यूटिव इसकी राजधानी विशाखापट्टनम होगी, लेजिस्लेटिव राजधानी अमरावती होगी और जुडिशियल कैपिटल इसकी कुरनूल होगी। ऑप्शन यहाँ पे आंध्र प्रदेश सी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लिपकार्ट ने उद्योग पर केंद्रित अनुसंधान का समर्थन करने के लिए किस आईआईटी के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर साइन किया है? फ्लिपकार्ट ने artificial intelligence, natural language process, machine learning, इन सब पे रिसर्च के लिए, अनुसंधान के लिए आईआईटी पटना के साथ एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर साइन किया है। IIT Patna option B correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को गोवा के राज्यपाल के रूप में अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। मेघालय के नए राज्यपाल कौन हैं? मेघालय के नए राज्यपाल बने हैं सत्यपाल मलिक। और जो महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी, इनको गोवा का अतिरिक्त कार्यभार दिया गया है। और जम्मू कश्मीर के नए राज्यपाल बने हैं मनोज सिन्हा। जो सत्यपाल मलिक जो बने हैं मेघालय के राज्यपाल, ये जब जम्मू कश्मीर से धारा 370 और 35 ए को हटाया गया था उस समय ये जम्मू कश्मीर के राज्यपाल थे। इनके बाद जम्मू कश्मीर के दूसरे राज्यपाल बने थे जी सी मुर्मू, और अभी G C Murmu controller general of India हैं और मनोज सिन्हा जम्मू कश्मीर के प्रेजेंट में राज्यपाल हैं। तो यहाँ पे मेघालय के राज्यपाल को पूछा था तो मेघालय के राज्यपाल प्रेजेंट में हैं सत्यपाल मलिक, गोवा के हैं भगत सिंह कोश्यारी, महाराष्ट्र के भी हैं भगत सिंह कोश्यारी, जम्मू कश्मीर के हैं मनोज सिन्हा और जम्मू कश्मीर के इससे पहले जो जी सी मुर्मू थे इन्हें कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया का पदभार ग्रहण कराया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राकेश अस्थाना को किस केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? राकेश अस्थाना को बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। सीआईएसएफ के डायरेक्टर जनरल हैं राजेश रंजन, एसएसबी की डायरेक्टर जनरल हैं अर्चना रामासुंदरम और एनएसजी के डायरेक्टर जनरल हैं अनूप कुमार सिंह। तो राकेश अस्थाना यहाँ पूछा गया था, ये हैं बीएसएफ के। सीआईएसएफ के मैंने बताया राजेश रंजन, एसएसबी की अर्चना रामासुंदरम और एनएसजी के अनूप कुमार सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2020 के लिए फोर्ब्स की सबसे अधिक भुगतान पाने वाले अभिनेताओं की सूची में शीर्ष पर कौन है? इस सूची में इस सूची पे शीर्ष पे हैं डेवेन जॉनसन। ये पूरे साल के दौरान फोर्ब्स सूची के अनुसार सबसे अधिक भुगतान पाने वाले अभिनेता हैं और इसमें हमारे अक्षय कुमार छठवें छठवें स्थान पे हैं और टॉप टेन में ये एकमात्र भारतीय अभिनेता हैं जिन्हें फोर्ब्स ने अपनी सूची में स्थान दिया है। और अगर हम बिलियनरीज की लिस्ट की बात करें तो जेफ बेसोस इसमें एकदम टॉप पे बने हुए हैं फोर्ब्स लिस्ट में। और अभी जो लेटेस्ट फोर्ब्स लिस्ट जारी हुई है इसमें ये देखिए फोर्ब्स लिस्ट क्या होती है, ये अपने रियल टाइम लिस्ट जारी करते हैं, लगातार ये कभी भी लिस्ट को जारी कर सकते हैं। तो जो लेटेस्ट जारी हुई है इसमें मुकेश अंबानी चौथे स्थान से खिसक के सातवें स्थान पर पहुंच गए हैं। तो आप अगर ये लिस्ट देखनी होती है तो आप इन लिस्टों को एकदम एग्ज़ाम से ठीक पहले देख के जा सकते हो, क्योंकि ये लेटेस्ट लिस्ट हमेशा चेंज होती रहती है, हर दो चार दस पंद्रह दिन के अंदर सब महीने में एक दो बार ये लिस्ट आ ही जाती है इस तरह की, क्योंकि जो बिलियनरीज होते हैं ये लगातार बदलते रहते हैं। अभी देखिए कुछ दिन पहले ही मुकेश अंबानी पिछले महीने ही चौथे स्थान पे थे और फिर अगस्त में ये सातवें स्थान पे आ गए हैं। डेवेन जॉनसन ये अभिनेताओं की सूची में शीर्ष पर हैं और अभिनेताओं की सूची में भारतीय अभिनेता अक्षय कुमार छठवें स्थान पे हैं, फोर्ब्स की सबसे अधिक भुगतान पाने वाली सूची में अभिनेताओं की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस समारोह पर तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के विशेष पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के विशेष पुरस्कार से सम्मानित किया गया सौम्या स्वामीनाथन को। कौन है ये स्वयं सौम्या स्वामीनाथन? सौम्या स्वामीनाथन ये इंडियन वर्जिन की हैं। इनका जन्म चेन्नई में हुआ था। आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज में इन्होंने पढ़ाई की थी। ये प्रेजेंट टाइम में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की मुख्य वैज्ञानिक हैं और कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन लगातार इनसे अपनी सलाह ले रहा है। और अभी 15 अगस्त 2020 को चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर इन्हें तमिलनाडु सरकार द्वारा एक विशेष पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैविक किसानों की संख्या के आधार पर भारत की रैंक क्या है? देखो, जैविक किसानों की संख्या के आधार पर भारत की रैंक पहली है, यानी नंबर ऑफ फार्मर भारत में सबसे अधिक हैं जो जैविक खेती कर रहे हैं। लेकिन हम अगर एरिया की बात करें तो भारत में जैविक एरिया पे जितनी खेती हो रही है उस मामले में भारत नौवें स्थान पे है। जैविक किसानों की संख्या के आधार पर पहले स्थान पे और जैविक खेती के तहत जो क्षेत्र का इस्तेमाल किया जा रहा है, एरिया का इस्तेमाल किया जा रहा है, उसमें भारत नौवें स्थान पे है। सिक्किम पूरे विश्व का पहला ऐसा राज्य था जो 100% ऑर्गेनिक हुआ था और अभी भी सिक्किम 100% ऑर्गेनिक राज्य है और सिक्किम हमारे देश का नॉर्थ ईस्ट का राज्य है। और अगर हम एक और न्यूज़ है, हनी टेस्टिंग लैब, इसका गुजरात में उद्घाटन किया गया है अभी जल्दी ही। हनी टेस्टिंग लैब कहाँ पे है? विश्व स्तरीय हनी टेस्टिंग लैब है ये, इसका गुजरात में उद्घाटन किया है अभी हाल ही में गुजरात राज्य में इसका उद्घाटन किया गया। जैविक किसानों की संख्या के आधार पर भारत की रैंक पहली है और अगर जैविक खेती का एरिया देखेंगे उस मामले में भारत नौवें स्थान पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी ने तेरहवें संस्करण के आईपीएल प्रायोजन का अधिकार प्राप्त हुआ है जो यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात में आयोजित होना है? ये आयोजित होगा उन्नीस सितंबर से लेकर दस नवंबर तक और इसको इसका जो आईपीएल प्रायोजन का अधिकार प्राप्त हुआ है इसे प्राप्त हुआ है ड्रीम इलेवन को। ड्रीम इलेवन एक फैंटेसी स्पोर्ट प्लेटफॉर्म है जिस पे लोग क्रिकेट के अलावा और भी कई सारे फैंटेसी, मतलब कि इसमें दो, जो दोनों टीमें खेल रही होती हैं उनमें से आप अपने पसंद की एक टीम बनाओ और फिर जो जिस हिसाब से अपना खेल का प्रदर्शन करेगा रियल खेल में उस हिसाब से आपको पॉइंट मिलेंगे और फिर आपको विनर घोषित किया जाता है। और पहले ये था वीवो के पास ये प्रायोजन का अधिकार था, लेकिन भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने वीवो वीवो एक Chinese mobile phone manufacturing company है तो उससे ये प्रायोजन का अधिकार वापस लेके दे दिया ड्रीम इलेवन को। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया हेल्थ केयर वीक के लिए विषय क्या है जो 17 से 21 अगस्त 2020 के बीच मनाया गया? ये पूछा जा रहा है कि इंडिया हेल्थ केयर वीक का थीम क्या था इस वर्ष का। इस वर्ष का जो इंडिया हेल्थ केयर वीक का थीम था ये था हेल्थ केयर इकोसिस्टम को फिर से परिभाषित करना। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। और इस दौरान हमारे स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन सिंह ने ये घोषणा की कि भारत 2025 तक टीबी फ्री होने के लक्ष्य के साथ कार्य कर रहा है। साथ ही साथ भारत 2030 तक मलेरिया फ्री होने के लक्ष्य के साथ कार्य कर रहा है। और भारत ने एक टारगेट सेट किया था अपने लिए कि भारत 2020 तक फाइलेरिया फ्री हो जाएगा, लेकिन कोविड नाइन्टीन सिचुएशन की वजह से इस लक्ष्य को फिर से बढ़ा के 2021 तक फाइलेरिया फ्री होने का लक्ष्य भारत ने अपने खुद के लिए रखा है।
तो फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, टीबी फ्री का टारगेट 2025, मलेरिया फ्री का टारगेट 2030 और फाइलेरिया फ्री का टारगेट एक साल बढ़ा के अब 2021 याद रखेंगे। फाइलेरिया फ्री का टारगेट 2021, ये 2020 था लेकिन कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से इस लक्ष्य को अचीव नहीं कर सके हम, इसलिए इस लक्ष्य को एक साल बढ़ाया गया है सरकार द्वारा। फाइलेरिया फ्री का लक्ष्य 2021 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसानों द्वारा प्रचारित सेवा ऑनलाइन फर्म वेद कृषि डॉट कॉम को किसने लॉन्च किया? वेद कृषि डॉट कॉम को लॉन्च किया नितिन गडकरी ने। नितिन गडकरी हमारे एमएसएमई मंत्री हैं, यानी माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस के मंत्री नितिन गडकरी हैं। अभी देखिए ये किसानों द्वारा प्रचारित सेवा है, लेकिन इसे नरेंद्र सिंह तोमर द्वारा, जो कि हमारे minister of agriculture and farmer welfare हैं, उनके द्वारा लॉन्च नहीं किया गया है। इसको आप ध्यान दोगे, वेद कृषि इसको लॉन्च किया गया है नितिन गडकरी द्वारा। अभी मैं बताता हूँ क्यों नितिन गडकरी ने लॉन्च किया। इस प्लेटफॉर्म के जरिए ग्राहक ग्रॉसरी की सेवा को सीधे किसानों से खरीद सकेंगे। ग्रॉसरी सेवा में इसकी डेयरी उत्पाद, सब्जियां, अनाज, दालें, अचार, जूस, सॉस, ये सब आप डायरेक्ट किसानों से खरीद सकते हो। इसमें क्या होता है, पहले किसान किसी, किसी बिचौलिए को बेचते हैं, किसान ने बेचा किसी को और वो फिर उसमें मॉडिफिकेशन करके आप तक पहुंचाने का काम करते हैं। लेकिन अब डेयरी उत्पाद दूध आपको खरीदना है तो आप डायरेक्ट किसान से खरीद सकते हो, मक्खन खरीदना है आप डायरेक्ट किसान से खरीद सकते हो। किसके थ्रू? वेद कृषि डॉट कॉम के थ्रू। तो ये किस सेक्टर में आ गया? एम एस एम ई के सेक्टर में आ गया। अचार बनाया जा रहा है, इसमें अचार आप खरीद सकते हो वेद कृषि से। किसान अचार बना के डायरेक्ट आपको बेचेगा, किसान जूस की पैकिंग करके डायरेक्ट आपको बेचेगा, किसान सॉस बना के डायरेक्ट आपको बेचेगा, किसान सब्जियां आपको डायरेक्ट बेचेगा, किसान डेयरी उत्पाद मक्खन, घी, दूध, छाछ ये सब डायरेक्ट आपको बेचेगा। तो ये एमएसएमई में आ गया। इसी वजह से नितिन गडकरी ने इसका उद्घाटन किया। वेद कृषि डॉट कॉम इसका उद्घाटन, इसको किसने लॉन्च किया? इसको नितिन गडकरी ने लॉन्च किया। इस प्लेटफॉर्म के जरिए ग्राहक किसानों से सीधे ग्रॉसरी को खरीद सकेंगे। ऑप्शन बी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। मिलते हैं नए करंट अफेयर के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Keep study on learning book. Thank you for watching this.